दोस्तों, आपने SIP के बारे में तो बहुत बार सुना होगा, मैंने भी आपको बहुत बार बताया, हो सकता है आप लोग करते भी हो या फिर आपने सुना भी कई बार होगा। लेकिन आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा SWP के बारे में। और SWP क्या होता है, ये है इंपॉर्टेंट बात, क्योंकि अभी तक हम क्या करते थे, हर महीने पैसे इन्वेस्ट करते थे, डालते थे, लेकिन SWP में आपको हर महीने पैसे मिलेगा। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, कंफ्यूज मत होना। हर महीने आपको पैसा मिलेगा, वो भी फिक्स मिलेगा, जितना आप चाहोगे उतना मिलेगा, आप ये भी मान के चल सकते हो। तो अब आप सोच रहे हो कि ये क्या चक्कर है, अभी तक तो मैं पैसा डालना पड़ रहा था, तो क्या यहाँ पर कोई भी पैसा नहीं डालना मिलेगा हर महीने? अगर मैं कह रहा हूँ मिलेगा तो कैसे मिलेगा? डेफिनेटली ये बात तो सच है कि मैं जो कह रहा हूँ वो तो बिल्कुल सच है कि आपको हर महीने पैसा मिलेगा, लेकिन हाँ ये बात ज़रूर है कि पैसा लगाना भी पड़ेगा, डालना भी पड़ेगा। अब SWP क्या होता है, कैसे किया जाता है, किसके लिए ये है, किस किस तरीके के बेनिफिट्स इसमें हो सकते हैं, आज की इस वीडियो में कंप्लीटली डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कंप्लीटली बात होगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं और शुरुआत करेंगे कि SWP आखिरकार क्या होता है। दोस्तों जैसा कि आपने नाम इसका सुना SWP, इसका मतलब होता है सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान। मतलब सिस्टमेटिक तरीके से आपको पैसा मिल जाए या मिलने लगे, उसे बोलते हैं हम सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान, मतलब SWP। अब इसमें होता क्या है, जैसे कि SIP में क्या होता है, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान होता है। मतलब हम एक छोटा छोटा अमाउंट पाँच हज़ार, दस हज़ार, हज़ार, कितना भी एक हर महीने डालते हैं, तो फिर हमारा एक बड़ा फंड इकट्ठा हो जाता है, एक बड़ा आ, मतलब आप अमाउंट इकट्ठा हो जाता है। लेकिन यहाँ उल्टा होता है, सेम इसका उल्टा बिल्कुल। मतलब एक आप बड़ा अमाउंट डाल दो मार्केट में, आप एक बड़ा अमाउंट डाल दो और फिर आपको धीरे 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 करके मिलता जाए। लेकिन आप सोच रहे होगे कि इसमें फिर क्या बड़ी बात है कि अगर मैं मान लेता हूँ दस लाख रुपए कहीं डाल दूँ और फिर उसमें से धीरे धीरे करके निकालता जाऊँ, तो इसमें बड़ी बात क्या हो गई। लेकिन है, बड़ी बात तो इसमें है। और बड़ी बात यह है कि आप अगर एक बार पैसा डाल दो और फिर आप हर महीने उसमें से निकालते रहो और वो पैसा खत्म भी ना हो। आप सुना आपने, आप पैसा डाल दो और फिर हर महीने उसमें से पैसा निकालते भी रहो, लेकिन वो पैसा खत्म ही ना हो, तो है ना बड़ी बात। डेफिनेटली ये बात तो श्योरली बहुत बड़ी है। आप लोग सोच रहे होगे ये तो पागल बनाने वाली बात है, अगर पैसा डाला है तो ऐसा कैसे हो सकता है, हम हर, हर महीने निकाल भी रहे हो, ख़त्म भी नहीं हो रहा। तो यही तो तरीका है, इस इन्वेस्टमेंट के तरीके की खूबसूरती भी तो यही है। मैं आपको कंप्लीटली आज बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे काम होगा। तो सबसे पहले मैंने आपको बता दिया सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान मतलब क्या होता है कि वही एक बार पैसा आप डाल दो, जितना भी आपको डालना है, जितना भी मन कर रहा है, और फिर उसमें से हर महीने आपको एक तरीके से सैलरी, आप ये मान के चलो हर महीने आपको सैलरी के रूप में पैसा मिलता रहेगा। और हाँ, जो आपका पैसा डला है वो कभी भी ख़त्म नहीं होगा। मतलब आप जब तक हो तब तक भी पैसा है, आपके बच्चे हैं तब तक भी पैसा है, उनके बच्चे हैं तब तक भी पैसा है, आप ये मान के चलो। हाँ, बस थोड़ी सी आ, तरीके से काम करना पड़ेगा, थोड़ा सा तरीके से, मतलब आप ये मान के चलिए जो निकालने का अमाउंट है ना उसे थोड़ा सा फिक्स करना पड़ेगा। और जिस तरीके से हम फिक्स करेंगे तो आप ये मान के चलिए पैसा कभी भी ख़त्म होगा ही नहीं, और डालना सिर्फ एक ही बार है, ये बात भी सच है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ, अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाकर दिखाता हूँ, वहीं से मैं आपको सब कुछ समझा दूंगा, ठीक है। तो चलो मैं आपको लेकर चलता हूँ डायरेक्टली स्क्रीन पर और वहीं से हम चीज़ें देखना स्टार्ट करते हैं। तो आ, देखो वन सेकेंड, हाँ अब आपके सामने आ चुकी है मेरे लैपटॉप की स्क्रीन और मैं आपको यहीं से समझाऊंगा कि क्या होता है। देखो यहाँ पर स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है SWP मतलब सिस्टमेटिक विड्रॉल प्लान कैलकुलेटर। अब यह है एक कैलकुलेटर। अब हमने क्या बोला था कि पहले पैसा डालना है, अब पैसा डालना कितना है वो तो खैर आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कितना आपके पास पैसा है एक बार में डालने के लिए, तो आप उतना ही डाल सकते हैं, पाँच लाख दस लाख। अब देखो SIP की बात करते हैं तो पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, पाँच या दस हज़ार से करते हैं। अब SWP में पाँच या दस हज़ार तो नहीं डालेंगे क्योंकि यहाँ डालना ही एक ही बार है, तो यहाँ तो बड़ा पैसा डालना ना हर महीने में चाहिए भी तो। तो आप ये मान के चलिए कम से कम दस लाख तो डालो, दस लाख, बीस लाख, पचास लाख ऐसे लोग डालते हैं। तो चलो मैं एक बीस लाख का एग्जाम्पल लेता हूँ कि आप यहाँ पर बीस लाख रुपए डालते हैं एक बार, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये हो गया बीस लाख। आ, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो बीस लाख रुपए यहाँ पर डाले गए हैं और क्लियरली आप ये भी देख पा रहे हैं कि बीस लाख डाले हैं। तो अब ये डाले कहाँ हैं, ये डाले जाएंगे उसी तरीके से म्यूचुअल फंड में, जैसे हम SIP के लिए म्यूचुअल फंड चुनते हैं सेम उसके आ, इसमें भी उसी के हिसाब से म्यूचुअल फंड चुना जाएगा। लेकिन कौन से म्यूचुअल फंड ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, मतलब वीडियो को लास्ट में यही सवाल लूंगा कि आखिरकार कहाँ इन्वेस्ट करना है, कौन से फंड में इसके लिए इन्वेस्ट करना होगा, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर लेकर चलते हैं कि निकालना कितना है वो मैं आपको ही बताऊंगा। लेकिन आप ये सोचो कि अगर मान लेते हैं मैंने इंडेक्स में इन्वेस्ट कर दिया तो लॉन्ग टर्म, ये भी लॉन्ग टर्म का गेम है, तो लॉन्ग टर्म में हमें लगभग पंद्रह परसेंट के रिटर्न तो मिलते ही, तो यहाँ भी हम पंद्रह परसेंट का ही हिसाब किताब लेकर चलेंगे, ठीक है, पंद्रह परसेंट का हिसाब किताब लेकर चलेंगे। तो उम्मीद हम कर रहे हैं पंद्रह परसेंट की, ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन लेंगे कितना, वापस कितना मिलेगा, मतलब हर महीने जो हमने बात करी थी वो कितना मिलेगा। तो आप ये मान के चलो, आप ये मान के चलो आ, कि सालाना का दस परसेंट, सालाना का दस परसेंट के हिसाब से हमें निकालना है। मतलब जितना अमाउंट हमने दिया है उसमें हर मही हर ईयर एक साल में लगभग लगभग दस परसेंट मिलना चाहिए। मतलब बीस लाख लगाया है तो लगभग कितना मिलना चाहिए, तो लगभग आप ये मान के चलो बीस लाख लगाए तो दो लाख रुपए महीना, मतलब दो लाख रुपए साल मिलना चाहिए। दो लाख रुपए अगर हमें साल मिल रहा है तो महीने पे कितना हुआ ये भी सोच लो। तो जो अमाउंट हमारा साल ईयरली निकल कर आता है उसके हिसाब से हमें चीज़ें देखनी चाहिए। तो ओवरऑल आप ये मान के चलो लगभग लगभग अट्ठारह हज़ार रुपये महीना, अट्ठारह हज़ार एक आ, मतलब एक एवरेज या फिर मैं बोलूँ एक राउंड फिगर का अमाउंट हमने निकाला है अट्ठारह हज़ार रुपये महीना जो कि निकल कर आता है, ठीक है। अठारह हज़ार रुपये महीना हमें हर मही, आ, हर महीने इतना अमाउंट चाहिए। पंद्रह परसेंट हमने आ, सोचा है कि जिस फंड में हम इन्वेस्ट करेंगे उसमें लगभग लगभग पंद्रह, मतलब लॉन्ग टर्म का गेम है, पंद्रह परसेंट के हिसाब से रिटर्न मिलने चाहिए। तो अब ये बात निकल कर आती है कि कितने साल तक हमें पैसा चाहिए। हमें वैसे तो चलो लंबे समय तक चाहिए, चलो दस साल तक चाहिए, दस साल तक हर महीना अठारह हज़ार रुपये हमारे अकाउंट में आने चाहिए, ठीक है। तो देखो आपके पास क्या होगा कि अब क्या होगा, देखो यहाँ पर मैंने क्या बोला था कि हमेशा आता ही रहेगा, फिर भी मैं कह रहा हूँ दस साल ही मैं, आ, मैंने क्यों लिया है, अभी मैं आपको और दिखाऊंगा, दस की का बीस भी दिखाऊंगा, लेकिन पहले सोचो बीस लाख रुपये हमने डाला, ठीक है, बीस लाख रुपये हमने INVEST किया, लगभग अट्ठारह हज़ार रुपये, यहाँ पर सत्रह नौ सौ निन्यानवे पता नहीं कैसे हो गया, देखो अट्ठारह हज़ार रुपये हर महीना मेरे अकाउंट में आ रहा है, ठीक है, इसी में से। और कितने साल तक, दस साल तक। तो हुआ क्या, बीस लाख जमा किए, हर साल हर महीने अठारह हज़ार रुपये आया, तो लगभग इक्कीस लाख के आसपास आपने निकाल लिया दस सालों में, और फिर भी आपका अमाउंट बचा रह गया, समझ पा रहे, फिर भी आपका अमाउंट बचा रह गया कितना, चौंतीस लाख फिर भी बच गया, समझ पा रहे, चौंतीस लाख फिर भी रह ही गया आपका अमाउंट। अब बात यह आ जाती है कि हम दस नहीं, हम तो बीस साल तक निकालेंगे, मतलब बीस साल तक हमें पैसा चाहिए। तो ठीक है, आपने कहा बीस साल तक, मैंने बीस साल भी कर दिया इस कैलकुलेटर में। अब देखो, अब और बड़ा गेम हो गया, बीस लाख रुपए डाला, ठीक है, बीस लाख रुपए डाला था, बीस साल तक अठारह हजार रुपये हर महीने निकाला गया, तो लगभग निकल के आया तैंतालीस लाख बीस हजार रुपये निकल आया, फिर भी इक्यानवे लाख रुपए बच गया। अब कितना बच गया, इक्यानवे लाख। अब आप सोच रहे हो ये हो क्या रहा है, ज़्यादा पैसा निकाल रहे हैं तो ज़्यादा और बच रहा है। ये इसलिए बच रहा है क्योंकि आपका जो पैसा है वो जो शुरुआत में हमने पैसा डाल रखा है ये हर महीने कंपाउंड हो रहा है, मतलब हर निफ्ट, जैसे अगर हम किसी भी फंड में डालें, किसी भी म्यूचुअल फंड में डालें तो वहाँ भी तो रिटर्न मिल रहे हैं ना, कंपाउंड होता चला जा रहा है। अब आप ये सोच पा रहे हो, अब जैसा कि मैंने कहा था ये कि आपका पैसा कभी खत्म ही नहीं होगा, कभी खत्म नहीं होगा। तीस साल तक अगर मैं पैसा निकालूं तो देखो तीस साल में हमने निकाला चौंसठ लाख रुपया, फिर भी तीन करोड़ बच गया। अब ये आप, मैंने क्या बोलता, पहले आप निकालोगे फिर आपके बच्चे निकालेंगे, उनके ही बच्चे निकालेंगे। अब पचास साल तक, पचास साल तक अगर जैसे इस कैलकुलेटर में तीस साल से ऊपर का काम ही नहीं कर रहा, तो देखो तीस साल में तो मैंने आपको दिखा दिया। अब अगर यही आप पचास साल उससे भी ज़्यादा अगर आपके मतलब अमाउंट आता रहे तो ये एक अमाउंट जो है बढ़ता ही चला जाएगा। लेकिन बात यह है कि तीस साल बाद, चालीस साल बाद ये अट्ठारह हज़ार की वैल्यू खत्म हो जाएगी, समझ पा रही है, अठारह हज़ार की वैल्यू खत्म हो जाएगी। तो अगर मैं अठारह से बढ़ाकर, अठारह से बढ़ाकर इसे पच्चीस हज़ार कर दूँ, पच्चीस हज़ार कर दूँ अगर इसे अठारह से बढ़ाकर, तब भी देखो तो यहाँ पर क्या रहेगा, तो आपका ये नेगेटिव बैलेंस जा रहा है। मतलब पच्चीस अगर आप हज़ार निकाल रहे हो तो फिर आपको टाइम उसी हिसाब से दस साल के लिए निकालोगे तो बीस लाख जमा किया, तीस लाख निकाल लिया, फिर भी पंद्रह लाख बचे रह गए, पंद्रह सोलह लाख। तो इस हिसाब से अमाउंट आपने तो बीस लाख एक ही बार जमा किया था ना। अब ये सोचो, आया समझ में? नहीं आया ना तो वीडियो को एक बार फिर से रिवाइंड करना, फिर से देखना, क्लियर मीनिंग है। आप ये मान के चलो, अब यहाँ पर जैसे जैसे आपके पास अमाउंट ज़्यादा है तो आप, आप एक बार में अमाउंट ज़्यादा लगा सकते हो, ठीक है। कम है तो दस, दस लाख भी लगाया जा सकते हो। लेकिन बात ये, अगर आप ज़्यादा अमाउंट आपने अगर लगाया है तो ज़्यादा निकाल भी पाओगे। जैसे बीस लाख लगाया था तो मैंने अठारह हज़ार अठारह हज़ार निकाल रहा था मैं, अठारह हज़ार निकाल रहा था कि कभी तक निकालते रहो, आपका पैसा ख़त्म ही नहीं होगा। अठारह हज़ार रुपये महीना आता ही रहेगा, हमेशा आता रहेगा। और पैसा जो बचा है वो भी बढ़ ही रहा है। क्यों बढ़ रहा है मैंने आपको बता दिया कि जो कि आपने पैसा डाला था वो तो कंपाउंड हो ही रहा है ना। अब बात है आ निकल कर आती है दूसरे सवाल के ऊपर। और दूसरा दोस्तों सवाल ये है कि ये कौन करेगा, मतलब किसे करना चाहिए। तो जैसे अपनी उम्र है, मेरी उम्र है, अगर आप बीस पच्चीस तीस साल के हैं तो फिर आप लोगों के लिए इतना हो सकता है बेनिफिट ना हो, क्योंकि आपके पास बीस लाख पच्चीस लाख होंगे ही नहीं पैसे एक बार में। एक बार में डालने के लिए तीस लाख चालीस लाख पैसे होंगे ही नहीं। लेकिन जो लोग जैसे रिटायर होते हैं, जैसे लोग रिटायर होते हैं, उनके पास एक बहुत बड़ा कॉर्पस निकल कर आता है, रिटायरमेंट पे बहुत बड़ा पैसा आता है, या फिर आपको कैसे भी करके बीस लाख पचास लाख रुपए मतलब बड़ा पैसा मिल रहा है, दस लाख बीस लाख तीस लाख रुपए मिल रहा है, तो वो लोगों के लिए है। उनका पैसा भी लगभग लगभग थोड़ा सा सेफ भी रहेगा और पैसा हर महीने एक सैलरी की तरह एक हर महीने पैसा भी आता रहेगा। लेकिन अब बात निकल कर आती कि कहाँ करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना है। तो मेरे हिसाब से जो सबसे सेफ आपको लगता है, जो फंड आपको सबसे सेफ लगता है, आपको उसी में करना चाहिए, मतलब इंडेक्स फंड, निफ्टी या सेंसेक्स सबसे जो सेफ है, क्योंकि इनसे सेफ मुझे नहीं लगता मार्केट में कुछ हो सकता है, क्योंकि मार्केट में कुछ भी हो जाए ये खत्म नहीं होंगे, समझ पा रहे? मार्केट में कुछ भी हो जाए ये खत्म नहीं होने वाले, तो सबसे सेफ यही है। इसलिए क्योंकि ना हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, हम ना बड़ा पैसा डाल रहे हैं, एक साथ डाल रहे हैं, तो हमें सेफ्टी रिक्वायर्ड है। यहाँ हम बहुत एडवेंचर नहीं कर सकते, अपने इतने सारे पैसे के साथ एडवेंचर नहीं करेंगे, तो सेफ्टी हमें मस्ट है, सेफ्टी फर्स्ट है ये मानो। तो सबसे सेफ इक्विटी में डालना है तो सबसे सेफ निफ्टी और सेंसेक्स ही होता है, उसी में डालकर हम ये काम करके चल सकते हैं। हालांकि ये कोई टिप एडवाइस नहीं है कि मैं कह रहा हूँ आप डाल दो निफ्टी में सेंसेक्स, नहीं, वो कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन एक तरीका है जो मैंने आपको समझाया। SIP हम हमेशा सुनते हैं, SWP मैंने आपको आज समझाया है, जिससे कि आपके सामने ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो, ठीक है। आपके कोई भी सवाल हो वो मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हैं, ख़राब लगे तो डिसलाइक का भी ऑप्शन आपके सामने खुला है, तो जो मन करे मतलब अपना एक्शन ज़रूर लेना। अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और ख़राब लगे ना तो डिसलाइक ज़रूर करना। कोई सवाल हो, कुछ पूछना हो, कोई शिकायत हो तो मुझे आप इंस्टाग्राम पर भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ कमेंट तो खुला ही है आपके लिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thank you.